मुझे सबसे ज़्यादा डर लगता है शेरों से नहीं लगता हाथियों से नहीं लगता लेकिन वफलों से लगता है अब ही तुफान आ रहा है और हम कैम से काफी दूर है लेकिन हम यहीं रुखने वाले है अमानी को अपने बच्चों के साथ बैठने के लिए एक शेल्टर मिल गया है मुझे लगता है कि अगर तू फथम जाता है तो अमानी के शिकार करने के लिए यह बिल्कुल सही वक्त होगा और वो भूखी भी है बच्चे अपने पैर मोड कर बैठे हैं वो बारिश से बच्चने के लिए आमानी के बदन को ढाल की तरह इस्तेमाल कर रहे है मा चोकन्नी है वो शिकार देख रही है और यह भी कि कोई खत्रा तो नहीं है चार्ट कर बच्चों के बदन से नमी हटा रही है आप देख सकते हैं कि जब ऐसा मौसर रही है हमारे चीते कितनी अच्छी तरह से माहौल में घुल मिल जाते है जब रोशनी कम हो जाती है तो वो बड़ी मुश्किल से दिखाई देते है और अब सब कुछ बदल गया है तुफान रुख गया है और अमानी बहुत सेरियस हो गई है आप उसके हाव भाव देखकर समझ सकते हैं उसके कान खड़े हैं वो देख रही है लेकिन क्या थॉमसेंस गज़एद वो कोशिश करेगी और बहुत दूर से जाएगी ताकि वो उसे आते हुए देखना पाएं क्योंकि ये पूरी तरह खुला इलाका है इसे फाइदा ये है कि इसके चित्तिदार कोट की बज़े से इसकी आउटलाइन दिखाई नहीं दिखेए और नुकसान ही है कि इसके पीछे इसके बच्चे तीन सायों की तरह चल रहे है वो उसके साथ रहना चाहते है लेकिन वो अपना पूरा वक्त ले रही है वो बहुत एक्सपीरियंस्ट है आपने दिखा आमानी क्या कर रही है वो उस एरिया को पार करके आगे जा रही है और यह चेक कर रही है कि कहीं कोई छोटा बच्चा मिल जाए जो अपनी ठुड़ी जमीन पर रखकर लेटा हुआ छुपने की कोशिश कर रहा हूँ और और देखिए उसे एक बच्चा मिल गया जो मैंने सोचा था वही हुआ मानी को एक छोटा बच्चा दिख गया और अब बच्चे उसे दोड़ा रहे हैं इस तरह उन्हें शिकार करने की प्रैक्टिस का मौका बलता है देखा आपने कितनी होशियार मा है इस तरह से बच्चे शिकार करना सीखते हैं क्योंकि जुकना, घात लगाना, जपटना ये सारी चीजें उन्हें जन्म जात होती हैं लेकिन उन्हें इसकी प्रैक्टिस की जरूरत होती है तो इन तीन बच्चों के लिए ये एक ज़रूरी सबक है इसमें और जब शेर को कोई शिकार मिलता है उसमें एक फर्क है शेर अकसर बड़े आराम से उसे खाता है लेकिन चीतों के साथ ऐसा नहीं उन्हें जल्दी जल्दी खाना पड़ता है क्योंकि उन्हें डर रहता है कि कहीं शेर और लकडबगे या कोई और उनका शिकार चुरा कर न ले जाए ये मादा गजेल है, ये माँ है मैं देखता आ रहा हूँ कि यही एक है जो आवाजे लगाय जा रही है लगाय जा रही है ये सब को चोकनना करने के लिए आवाजे लगा रही है क्योंकि इसने अभी अभी अपना बच्चा खो दिया है दूसरे वापस जाकर अपने काम पर लग रहे हैं यानि दिन के 16 गंटे घास चरना ये माँ बहुत दुखी है लेकिन गजेल की खुबसूरती उसके पैरों की तेजी तेरा बदन ये सब शिकार में होने वाली दौड भाग से ही बनता है ये एक लड़ाई है एक दौड है जो विकास की प्रक्रिया में शिकार और शिकारी के बीच लगातार चलती रहती है असरे को चाट-चाट कर साफ कर रहे है उन्होंने बहुत बड़ा शिकार नहीं मारा लेकिन बच्चे को शिकार की प्रैक्टिस करने का मौका मिला और अमानी की भूग थोड़ी शान्द हो गई इसलिए कुल मिला कर आज का दिन अच्छा रह कि बच्चे कर दो